साथियों, न्यू इंडिया के ग्रोथ साइकल में महिलाओं की भागीदारी लगातार बढ़ रही है। महिला आयोगों को चाहिए कि समाज की एंटर्प्रिनर्शिप में महिलाओं की इस भूमिका को जादा से जादा पहचान मिले, उसे प्रमोट किया जाए। आप सभी ने देखा हैं कि पिछले साथ सालों में देश ने इस और विशेश द्यान दिया है। प्रतिश्टित पद्म सम्मान में महिलाओं की बढ़ती भागीदारी इसका एक और उधारन है। 2015 से लेकर अब तक 180 महिलाओं को उनके अभूत्परवा कारियों के लिए पद्म सम्मान दिया गया है। इस वर्ज भी 34 पद्म पुरस्कार 34 अलग-अलग शेत्रों में काम कर रही महिलाओं को मिले हैं। यह अपने आप एक रिकॉर्ड है। आज तक कभी इतनी जादा महिलाओं को पद्म सम्मान नहीं मिला है। इसी तरह आज खेलों में भी भारत की बेटियां दुनिया में कमाल कर रही है। ओलेम्पिक्स में देश के लिए मेडल जीत रही है। कोरोना महमारी के खिलाप इतनी बड़ी लड़ाई पूरे देश ने लड़ी। इसमें हमारी नर्सेस ने, डॉक्टर्स ने, विमेन साइंटिस ने कितनी बड़ी भूमी का निभाई है। यानि जब भी अवसर मिला है, भारत की नारी सक्ति ने अपने सामर्त को साबित किया है। और आप सभी से बहतर इस बात को कौन जानेगा कि एक महिला सबसे अच्छी टीचर और ट्रेनर भी होती है। इसलिए देश के सभी महिला आयोगों के सामने भारत में एंट्रपिनसिप से लेकर स्पोर्ट्स तक एक नई सोच और ख्षमता तयार का भी एक बहुत बड़ा दाईत्व है।